संस्कृति नमस्कार साथियों, फिर आ गया रविवार और हम हाजिर हैं आपके समक्ष संस्कृति समाचार दर्पण का 132वां अंक लेकर। सूचना स्रोत का कार्यकर्ता हमारा संस्कृति समाचार दर्पण फिर आपके लिए ले आया है सूचनाओं का भंडार, जो कि विद्यार्थी एवं अभिभावकों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो चलिए आपको लिए चलते हैं आज के अंक की ओर।
पहली, दूसरी और तीसरी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए गत सप्ताह 6 फरवरी को स्पोर्ट डे फिटनेस फेस्टिवल 2022-23 का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु विद्यार्थियों को उनके पसंद के खेलों में तैयार तो किया ही गया, साथ ही नन्हे मुन्ने विद्यार्थियों द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रमों की भी रंगारंग प्रस्तुतियाँ दी गईं, जिनमें शिक्षकों व विद्यार्थियों के साथ साथ अभिभावकों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में सब इंस्पेक्टर अंजुमन और सोनम मैम उपस्थित रहीं, जिनके कर कमलों के द्वारा दीप प्रज्वलन के साथ कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। इसके बाद नन्हे मुन्ने विद्यार्थियों द्वारा मार्च पास्ट की सलामी और मशाल जलाकर खेलों का शुभारंभ किया गया। इसी के साथ साथ माता पिता के लिए भी अनेक मनोरंजक खेलों का आयोजन, जिसमें विजेता पालकों एवं विद्यार्थियों को विद्यालय प्राचार्य एवं मुख्य अतिथियों के द्वारा पुरस्कृत भी किया गया। कक्षा पाँचवीं और आठवीं के समस्त विद्यार्थियों एवं पालकों को सूचित किया जाता है कि सीबीएसई द्वारा आयोजित सफल 2022-23 के साथ ही विद्यालय की सत्रांत परीक्षाओं का शुभारंभ भी 7 फरवरी से हो चुका है। विद्यार्थी एवं पालकगण कृपया ध्यान दें कि उक्त परीक्षाओं में से किसी भी प्रश्न पत्र का पुनः आयोजन नहीं किया जाएगा। अतः इन परीक्षाओं में सभी विद्यार्थियों का शामिल होना अत्यंत ही अनिवार्य है। कक्षा चौथी, छठवीं, सातवीं, नवीं एवं ग्यारहवीं के विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि आपकी सत्रांत परीक्षाएँ 2022-23 का आयोजन 13 फरवरी सोमवार से होने जा रहा है, जिनमें आपका समय पर उपस्थित होकर शामिल होना अनिवार्य है। ज्ञातव्य हो कि इन परीक्षाओं में शामिल होने हेतु प्रवेश पत्र की पात्रता अनिवार्य है। अतः विद्यार्थियों एवं अभिभावकों से विनम्र निवेदन है कि वे संबंधित परीक्षाओं का प्रवेश पत्र शीघ्र अतिशीघ्र प्राप्त करें। प्रवेश पत्र के बिना परीक्षा में बैठने की अनुमति प्रदान नहीं की जाएगी और न ही किसी भी प्रश्न पत्र का पुनः आयोजन किया जाएगा। जैसा कि पूर्व विदित है कि कक्षा दसवीं एवं बारहवीं की प्री बोर्ड परीक्षाएँ संपन्न हो चुकी थी, जिनका परीक्षा परिणाम 11 फरवरी को पालक शिक्षक बैठक के माध्यम से प्रस्तुत किया गया, जिसका उद्देश्य विद्यार्थियों को उनके प्रश्न पत्र लेखन शैली में होने वाली त्रुटियों पर सुधारात्मक ध्यान दिलाते हुए क्रमशः 20 और 27 फरवरी से प्रारंभ होने वाली बोर्ड परीक्षाओं हेतु तैयार करना रहा।
आगामी 14 फरवरी से किंडरगार्टन के विद्यार्थियों की मुख्य परीक्षाएँ प्रारंभ होने जा रही हैं। यह परीक्षाएँ दो भागों में होंगी, अर्थात लिखित और मौखिक। अतः अभिभावकों से निवेदन है कि वह अपने नौनिहालों का अच्छी तरह ख्याल रखें, उन्हें इन परीक्षाओं हेतु तैयार करने में आवश्यक सहयोग प्रदान करें। फरवरी के सप्ताह अंत में होने वाली किंडरगार्टन विद्यार्थियों की ग्रेजुएशन सेरेमनी की तैयारियाँ जोरों पर हैं। इस हेतु विद्यार्थियों को पढ़ाई लिखाई के साथ साथ अनेक ज्ञानवर्धक गतिविधियाँ एवं छोटे छोटे सांस्कृतिक कार्यक्रम भी तैयार करवाए जा रहे हैं, जिसमें सभी विद्यार्थी बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। किंडरगार्टन के विद्यार्थियों की ग्रेजुएशन सेरेमनी आगामी 27 फरवरी से आयोजित होने जा रही है, जिसकी पूर्व तैयारियाँ इन दिनों ज़ोर शोर से जारी हैं। इस कार्यक्रम के आयोजन का मुख्य उद्देश्य विद्यार्थियों को किंडरगार्टन की परीक्षा में पास होने के बाद प्राइमरी की कक्षाओं में प्रवेश पात्रता उपाधि प्रदान करना है, ताकि विद्यार्थी अपनी पढ़ाई के महत्व को समझना प्रारंभ करें। तो बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। हम पुनः हाजिर होंगे कुछ नवीन खबरों के साथ। तब तक के लिए लेते हैं एक साप्ताहिक विराम। विदा लेने से पूर्व उन्हीं पवित्र पंक्तियों को दोहराते हैं। सुखी बसे संसार सब, दुखिया रहे न कोई। यह अभिलाषा हम सबकी भगवान पूरी होए। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।